लोकसभा चुनाव का शंखनाद हो चुका है। सभी राजनीतिक पार्टियां चुनाव की तैयारी में लग गई हैं। इस बीच गुरुवार को एक उम्मीदवारों ने अपना नामांकन दाखिल किया। इनमें केसी वेणुगोपाल, कर्नाटक के पूर्व सीएम एच डी कुमारस्वामी और राजीव चंद्रशेखर जैसे दिग्गज नेता शामिल हैं। वहीं बीजेपी नेता तेजस्वी सूर्या ने बेंगलुरु साउथ से पर्चा दाखिल किया। तेजस्वी सूर्या के नामांकन के दौरान केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर मौजूद रहे। पर्चा दाखिल करने के बाद तेजस्वी सूर्या चर्चा में हैं। उनके चर्चा में रहने की वजह है उनकी संपत्ति, जो पिछले पाँच सालों में तीस गुना बढ़ गई है। दरअसल सूर्या ने अपने हलफनामे में कुल संपत्ति चार करोड़ दस लाख रुपए घोषित की है। बीजेपी सांसद ने बताया कि उनके पास कोई भी अचल संपत्ति नहीं है। बेंगलुरु दक्षिण सीट से पहली बार सांसद चुने गए बीजेपी नेता तेजस्वी सूर्या की संपत्ति पिछले पाँच सालों में तीस गुना बढ़ गई है। इसका खुलासा उन्होंने खुद अपने चुनावी हलफनामे में किया है। पाँच साल पहले 2019 में जब तेजस्वी सूर्या पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे, तब उन्होंने अपनी संपत्ति तेरह लाख छियालीस हजार रुपए बताई थी, जो आज बढ़कर चार करोड़ दस लाख रुपए हो चुकी है। हलफनामे के मुताबिक तैंतीस साल के तेजस्वी सूर्या ने म्यूचुअल फंड में एक करोड़ निन्यानवे लाख रुपए, जबकि शेयरों में एक करोड़ उन्यासी लाख रुपए का निवेश किया है। उन्होंने पिछले पाँच सालों के अपने आयकर रिटर्न का विवरण चुनावी एफिडेविट में भी दिया है। उसके मुताबिक साल 2018 से 19 में उनकी कुल आय 11 लाख रुपए थी, जो क्रमशः 2019 से 20 में 19 लाख, 2020 से 21 में 14 लाख, 2021 से 22 में 35 लाख और 2022 से 23 में बढ़कर 44 लाख रुपए हो गई है। सूर्या ने अपने हलफनामे में लिखा कि उन्होंने अपना ज़्यादातर पैसा म्यूचुअल फंड और स्टॉक में निवेश किया है। बाजार में आई तेजी की वजह से उनकी संपत्ति में 30 गुना इजाफा हुआ है। तेजस्वी ने अपने हलफनामे में ये भी बताया है कि उनके खिलाफ तीन मुकदमे लंबित हैं, जिनमें से दो केस बेंगलुरु में हाल ही में विरोध प्रदर्शन के दौरान दर्ज किए गए थे, जब मुस्लिम युवकों ने नारागपेटे में एक मोबाइल दुकान के मालिक पर हमला किया था। दूसरा मामला 2022 में नई दिल्ली के सिविल लाइंस पुलिस स्टेशन में भाजयुमो कार्यकर्ताओं के साथ अरविंद केजरीवाल के आवास पर कथित तोड़-फोड़ से जुड़ा है। तेजस्वी सूर्या बीजेपी के तेज तर्रार सांसद और भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष भी हैं। Surya Bangalore Institute of Legal Studies के पूर्व छात्र और कर्नाटक हाई कोर्ट के वकील हैं। वो बीजेपी नेता और बसवनगुड़ी के विधायक रवि सुब्रमण्यम के भतीजे हैं। वो बेंगलुरु साउथ से मौजूदा सांसद हैं। उन्होंने साल 2019 में कांग्रेस उम्मीदवार हरि प्रसाद को तीन लाख मतों से शिकस्त दी थी। आपको बता दें कि चुनाव आयोग के मुताबिक इस बार देश भर में सात चरणों में चुनाव होगा। पहले चरण के लिए 19 अप्रैल को वोटिंग होगी, जबकि सातवें और आखिरी चरण के लिए एक जून को वोट डाले जाएंगे। वहीं अगर बात कर्नाटक की करें तो कर्नाटक में 28 सीटों के लिए दूसरे और तीसरे चरण में वोटिंग होगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही।